हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study for exam and knowledge में। मैं हूं आपका दोस्त अनिल। आज हम लोग डिस्कस करेंगे ctet में एनिमल से पूछे जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो पूछे जा रहे हैं ctet के एग्ज़ाम में। एनिमल से संबंधित जो प्रश्न पूछे गए हैं ctet के एग्ज़ाम में, उसको हम लोग देखेंगे। जैसे कि पहला प्रश्न एक यह भी पूछा गया था ctet के एग्ज़ाम में, जो अभी भी ctet का एग्ज़ाम संपन्न कराया जा रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर अंडे देता है? निम्नलिखित में से कौन सा जानवर अंडे देता है? तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा डॉल्फिन जो है यह अंडे देती है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। स्लॉथ की बात की जाए तो स्लॉथ जो होता है यह एक बहुत ही लेजी, स्लॉथ एक बहुत ही लेजी प्राणी है जो प्रायः पेड़ों पर उल्टा लटका रहता है, उल्टा लटका रहता है। यह बहुत ही लेजी किस्म का प्राणी होता है। पेंगुइन की बात की जाए तो यह ध्रुवों पर पाया जाता है, जबकि व्हेल जो है, व्हेल एक मछली है, व्हेल एक बड़ी मछली है। अगर डॉल्फिन की बात की जाए तो यह अंडे देती है। इसके साथ साथ डॉल्फिन यह जो मछली है यह भारत की राष्ट्रीय जलीय प्राणी, जलीय प्राणी घोषित की गई है, जो गंगा नदी में पाई जाती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? यहाँ पे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है। तो स्तनधारी बंदर, कशेरुकी फेफड़े, अकशेरुकी मेढक। तो यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा युग्म सुमेलित है, तो स्तनधारी बंदर यह युग्म जो है सुमेलित है, यह राइट ऑप्शन हो जाएगा। कशेरुकीय फेफड़े यह गलत ऑप्शन होगा, क्योंकि कुछ अकशेरुकी जैसे कि जो मेढक है यह उभयचर संघ का प्राणी है, इसमें फेफड़े पाए जाते हैं, इसमें फेफड़े पाए जाते हैं, इसलिए यह जो ऑप्शन होगा यह गलत होगा, यह भी ऑप्शन गलत होगा। जो हमारा राइट ऑप्शन होगा स्तनधारी बंदर, यह ऑप्शन राइट होगा। चमगादड़ स्तनधारी है क्योंकि, चमगादड़ स्तनधारी इसलिए है क्योंकि यह बच्चे देता है, इसलिए यह स्तनधारी है। पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका कारण है कि, इसका क्या कारण है यह बत-, बताना है। यह उड़ सकते हैं, उनकी कान पंखों से ढके रहते हैं, पक्षियों की आँख छोटी होती है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा पक्षियों की आँख की जो पुतली होती है वह उसे घुमा नहीं सकती। पक्षी की आँख के अंदर जो पुतली होती है, जिस तरह से मनुष्य अपनी पुतली को इधर उधर घुमा सकता है, उस तरह से पक्षियों की आँख की जो पुतली होती है वह घूम नहीं सकती। इसी कारण जो पक्षी होते हैं अपनी गर्दन को बहुत अधिक हिलाते हैं, यही कारण है इसका। तो option D is right option होगा इसका। टैडपोल किसके जीवन की प्रारंभिक अवस्था है? तो टैडपोल जो है मेढक के जीवन की प्रारंभिक अवस्था है।
निम्नलिखित पक्षियों में कौन सा काफ़ी हद तक अपनी गर्दन पीछे घुमा सकता है? तो इसका राइट ऑप्शन उल्लू होगा, जो अपनी गर्दन को काफ़ी पीछे तक घुमा सकता है। नीचे दिए गए सभी जानवरों में से निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता पाई जाती है? छिपकली, गौरैया, कछुआ, सांप। इसमें कौन सी समानता यानी कौन सी विशेषता एक प्रकार की है? तो यह सभी जो है अंडे देते हैं, यह इनकी विशेषता है। निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से किस की सुनने की शक्ति इतनी तीक्ष्ण होती है कि वह वायु से पत्तों को हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर के चलने की ध्वनि में अंतर कर सकता है? तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वह बाघ है। बाघ जो है, बाघ बाघ के सुनने की शक्ति इतनी तीक्ष्ण होती है कि यह वायु से पत्तों के हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर के चलने की ध्वनि के बीच में अंतर कर पाता है। जब एक जीव लाभ लेता है बिना दूसरे सहवासी जीव को प्रभावित किए तो इसे हम क्या कहते हैं? तो इस प्रकार के संबंध को हम क्या कहते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option C is correct option होगा सहभोजी। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे सहजीवी किसे कहते हैं, परजीवी किसे कहते हैं, सहभोजी किसे कहते हैं और मृतोपजीवी किसे कहते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम सहजीवी किसे कहते हैं। सहजीवी में दो जीव साथ साथ रहते हैं तथा ऐसी अभिक्रिया करते हैं जिसे दोनों को लाभ होता है। तो इस प्रकार के संबंध को हम सहजीवी संबंध कहते हैं। जैसे कि अगर बात की जाए तो यहाँ पे लाइकेन का एक बेहतर उदाहरण होगा। लाइकेन के साथ कवक भी साथ साथ पाए जाते हैं, यानी लाइकेन और कवक साथ साथ रहते हैं। लाइकेन और जो कवक होते हैं फंजाई, लाइकेन और कवक जो होते हैं वह साथ साथ रहते हैं तथा यह दोनों ऐसी अभिक्रिया करते हैं जिससे कि दोनों को लाभ होता है। लाइकेन जो होता है इसकी जड़ें पूर्ण रूप से विकसित नहीं होती, जबकि कवक की जो जड़ें, कवक जो होता है लाइकेन के चारों तरफ एक जाल के रूप में फैल जाता है और जो कवक होता है लाइकेन को जल और खनिज लवण प्रदान करता है और लाइकेन जो होता है प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन बनाता है, जिसके प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा जो लाइकेन भोजन बनाता है, जो कुछ भोजन बच जाता है वह कवक को मिल जाता है। तो इस तरह से लाइकेन और कवक का जो संबंध होता है यह सहजीवी संबंध कहलाएगा, क्योंकि लाइकेन जो होता है अपना भोजन तभी बना पाता है जब कवक जल और खनिज लवण लाइकेन को प्रदान कराता है, यानी खनिज लवण और जल का अवशोषण करके जो कवक होता है वह लाइकेन तक पहुंचाता है और लाइकेन प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन का निर्माण करता है। इस तरह दोनों जीव साथ साथ रहते हैं तथा ऐसी प्रक्रिया करते हैं जिससे दोनों को लाभ होता है। तो इस प्रकार के संबंध को हम क्या कहेंगे? सहजीवीय संबंध। इसके साथ साथ जो दलहनी फ़सलें होती हैं, यानी जिनसे दालें प्राप्त की जा सकती हैं, उन फ़सलों की जड़ों में, जैसे कि चना, मटर इत्यादि फ़सलों की जड़ों में राइजोबियम नामक बैक्टीरिया पाया जाता है। यह बैक्टीरिया क्या करता है कि जो वायुमंडल में स्वतंत्र नाइट्रोजन है उसको नाइट्रेट में परिवर्तित कर देता है, क्योंकि पौधे जो होते हैं स्वतंत्र नाइट्रोजन का उपयोग नहीं करते, वह नाइट्रोजन का उपयोग नाइट्रेट के रूप में करते हैं। तो जो राइजोबियम बैक्टीरिया होता है जो दलहनी फ़सलों जैसे चना, मटर की जड़ों में पाया जाता है, यह स्वतंत्र नाइट्रोजन को नाइट्रेट में परिवर्तित कर देता है, जिसके कारण पौधे नाइट्रोजन की कमी को पूरा कर पाते हैं। और जो पौधे भोजन बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण के द्वारा और जो कुछ भोजन बच जाता है वह राइजोबियम बैक्टीरिया को प्रोवाइड करा दिया जाता है। तो इस तरह से राइजोबियम बैक्टीरिया और दलहनी फ़सलों का जो संबंध होता है वह सहजीवन संबंध कहलाता है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे परजीवी। परजीवी में एक जीव को हमेशा हानि होती है जबकि दूसरे जीव को लाभ होता है। परजीवी परजीवी जो होते हैं यह आ, एक स्थायी परजीवी भी हो सकते हैं और बाह्य परजीवी, यानी परजीवी दो प्रकार के होते हैं, अंतः परजीवी और बाह्य परजीवी। अंतः परजीवी के अंतर्गत जैसे कि विभिन्न प्रकार के बैक्टीरिया जैसे साल्मोनेला टाइफी मनुष्य के यह टाइफाइड रोग उत्पन्न करता है और वहाँ से पचा पचाया भोजन प्राप्त करता है और मनुष्य में रोग उत्पन्न करता है। तो परजीवी जो होते हैं वह जिस जीव दो प्रकार के होते हैं, बाह्य परजीवी और अंतः परजीवी। अंतः परजीवी जो होते हैं यह मनुष्यों में रोग उत्पन्न करते हैं और यह फ़सलों में भी रोग उत्पन्न करते हैं और वहाँ से पचा पचाया भोजन अवशोषित करते हैं। और बाह्य परजीवी जो होते हैं यह पौधे के बाहरी भाग में पाए जाते हैं, बाहरी भाग से भोजन प्राप्त करते हैं, इससे राष्ट्र को बहुत हानि होती है। तो परजीवी में एक जीव को लाभ होता है जबकि दूसरे जीव को हानि होती है। सहभोजी यानी कॉमनलिज्म में, कॉमनलिज्म एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें दो जीव साथ साथ रहते हैं तथा ऐसी प्रक्रिया करते हैं जिससे एक जीव को, जिससे कॉमनलिज्म में क्या होता है कि एक जीव को लाभ होता है और दूसरे जीव को, एक जीव को क्या होगा, लाभ होगा, जबकि दूसरे जीव को हानि होती है। अब इसके बाद बात करेंगे हम लोग मृतोपजीवी। मृतोपजीवी मृतोपजीवी ऐसे जीव होते हैं जो अपना भोजन सड़े गले कार्बनिक पदार्थ से प्राप्त करते हैं। ऐसे जीव को मृतोपजीवी जीव कहते हैं। जैसे कि म्यूकर एक प्रकार का कवक है जो अपना भोजन सड़े गले कार्बनिक पदार्थ से प्राप्त करता है। निम्नलिखित, निम्न में से पत्थरों के बीच में घोंसला कौन बनाता है? तो जो कल चींटी कल चींटी नामक जो एक पक्षी है जो अपना घोंसला कहाँ में बनाता है? पत्थरों के बीच में बनाता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, कैक्टस के कांटों के बीच घोंसला निम्न में से कौन बनाता है? तो जो है फाख्ता फाख्ता जो है यह कैक्टस के कांटों के बीच में घोंसला अपना बनाता है। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.